ओम शांति। आज आपका चौहत्तरवें दिन का वरदान और आज के वरदान में परमात्मा कहते हैं कि औरों की सेवा करना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर खुद की सेवा नहीं करी या खुद के अंदर बल नहीं भरा या शक्तियाँ नहीं भरी और अपने पुराने संस्कार अगर मिटाए नहीं तो फिर बाहर की सेवा हुई, वो गहराई वाली सेवा नहीं हुई, औरों को उसका असर नहीं पड़ेगा। वो भल आपकी बाहर से महिमा ज़रूर करेंगे कि अच्छा बोला, अच्छा कहा आपने, लेकिन अंदर से जानते हैं कि आप स्वयं परिवर्तन नहीं हुए हैं, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो परमात्मा कहते हैं आज दुनिया में पंडित बहुत हैं, गुरु गोसाई बहुत हैं, लेकिन बहुत कम है जो कि अंदर और बाहर दोनों एक समान हैं। वैसा हमें नहीं बनना है। तो आइए देखें कि परमात्मा आज हमसे चाहते क्या हैं और उसकी गहराई में जाकर समझें बाबा कहना क्या चाहते हैं। तो आज परमात्मा कहते हैं, बाबा कहते हैं, अन्य आत्माओं की सेवा के साथ साथ, अन्य आत्माओं की सेवा के साथ साथ स्वयं की भी सेवा करने वाले सफलता मूर्त भवा। स्वयं की सेवा करने वाले और फिर सफलता मूर्त भवा। तो सेवा में सफलता मूर्त बनना है तो दूसरों की सर्विस के साथ साथ अपनी भी सर्विस करो। और वो सर्विस कैसे करें, बाबा राज बताते हैं। जब कोई भी सर्विस पर जाते हो तो ऐसे समझो कि सर्विस के साथ साथ अपने भी पुराने संस्कारों का अंतिम संस्कार करते हैं। देखिए, जब तक हम औरों की सेवा नहीं करते हैं तब तक हमें ये नहीं पता चलता कि हमारे अंदर की खामियां क्या हैं। और स्पेशली जब हम रूहानी सेवा करते हैं, जब हम ज्ञान की बातें करते हैं किसी के साथ में या किसी की अंदर की दिक्कतें, कमजोरी, कमी कमजोरियों को हटाने का उन्हें सुझाव देते हैं, तो कभी-कभी हमें अपना दर्पण भी दिखाई देता है कि क्या मेरे अंदर भी स्वयं वो संस्कार हैं। तो सेवा करना ही माना मेवा पाना। तो सेवा करके मेवा क्या मिलता है, मेवा फ्रूट क्या मिलता है, मिठाई क्या मिलती है। तो परमात्मा कहते हैं कि इसका फ्रूट ये होता है कि आपको अपने अंदर झांकने के लिए मिलता है। तो ये नहीं कि आप सेवा करते हुए आपको पता चले अरे ये कमजोरी तो मेरे अंदर ही, अब से मैं सेवा नहीं करूंगी आत्मा। नहीं, मुझे सेवा करनी है आत्माओं की, लेकिन साथ-साथ अपनी भी कमी कमजोरियों को हटाते जाना है। जैसी पता चले कि ये भी कमी कमजोरी मेरे अंदर भी है, अरे मैं औरों को तो बता रहा हूँ, मैं बता रही हूँ, लेकिन मुझे अगर दिख गई मेरी कमजोरी तो मुझे फटाफट उसी सेकंड उस कमजोरी को बिल्कुल नेस्तनाबूद, संस्कारों को स्वाहा, यज्ञ में स्वाहा कर देना है, आहुति दे देनी उसकी। तो बाबा कहते हैं जब कोई भी सर्विस पर जाते हो तो ऐसे समझो कि सर्विस के साथ साथ अपने भी पुराने संस्कारों का अंतिम संस्कार करते हैं। संस्कारों का अंतिम संस्कार, पुराने संस्कार, अपवित्र संस्कारों का अंतिम संस्कार।
तो हम कहते हैं ना कि इनका अंतिम संस्कार है आज, लेकिन अंतिम संस्कार का मतलब ये नहीं कि उनके शरीर को जला दिया गया या दफना दिया गया, नहीं, वो बात नहीं, वो अंतिम संस्कार नहीं है। परमात्मा कहते हैं कि आपका लास्ट के संस्कार क्या थे? आपके अंदर क्रोध रह गया कि अहंकार रह गया कि ईर्ष्या रह गई कि नफरत रह गई? अगर आप पवित्र नहीं बने तो आपने फिर से नया जन्म ले लिया, तो आप जन्म मरण के चक्कर से मुक्त नहीं हो पाए। उसको कहते हैं अंतिम संस्कार। तो परमात्मा कहते हैं जितना संस्कारों का संस्कार करेंगे, जितना संस्कारों का संस्कार करेंगे उतना ही सत्कार मिलेगा। किस चीज को सत्कार? मनुष्य आत्मा को। आत्मा को सत्कार मिलना अलग है और बाहरी सत्कार मिलना अलग होता है। देखें आज उसका मतलब क्या है। सभी आत्माएं आपके आगे मन से नमस्कार करेंगी। मन से करना और बाहर हाथों से करना अलग है, क्योंकि कहते हैं ना अंदर से कुछ बाहर से कुछ। लेकिन बाहर से नमस्कार करने वाले नहीं बनाना। बाहर से नमस्कार करने वाले नहीं बनाना मतलब कि हम मुख से तो कहते हैं ज्ञान की अच्छी मीठी मीठी बातें हैं परमात्मा की, लेकिन स्वयं परिवर्तन नहीं हुए तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमें बाहर से लोग बड़ा अच्छा बोले, बड़ा अच्छा बोला, बड़ा अच्छा बोला, बड़ा अच्छा सुनाते हो, बड़ा अच्छा सुनाते हो, लेकिन अंदर से हम अभी भी परिवर्तन नहीं हुए, तो वो आत्माएँ मन से नमन नहीं करेंगी, बाहर से सिर्फ करेंगी। तो आपका बोलचाला जो होगा वो सिर्फ बाहर से होगा, लेकिन बाहर से नमस्कार करने वाली नहीं बनाना, मानसिक नमस्कार करने वाले बनाना। तो ये ध्यान देना है कि हम किस प्रकार की सेवा कर रहे हैं। क्या हम अपने संस्कारों की आहुति दे रहे हैं? अंतिम संस्कारों को क्या है उनको चेक कर रहे हैं हर दिन, MEDITATION के द्वारा उन संस्कार को मिटा रहे हैं, क्योंकि फिक्र रहनी चाहिए कि हमारा अगला जन्म बहुत सुंदर हो। तो उसके लिए अपने संस्कारों को चेक करना बहुत महत्वपूर्ण है कि मेरे अंदर क्या-क्या संस्कार रह गए हैं। अगर वो संस्कार मेरे अंदर अभी भी हैं, पुराने संस्कार, अहंकार के संस्कार हैं, मैं राइट, मैं ही सही, मेरे ही अनुसार चलना चाहिए, या घृणा है या नफरत है किसी से, तो वो बहुत दिक्कत देंगे शरीर छोड़ते समय, और अगला जन्म आप सोच ही सकते हैं कैसा होगा। तो इसी के साथ गहराई में जाइए, मेडिटेट करें इस पर, अपने आप को चेक करें। ओम शांति।